Hi, welcome back to this channel. दोस्तों, आज का जो सेशन होने वाला है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उनके लिए जो civil court भर्ती जो आया हुआ है उसके लिए, क्लर्क के लिए, प्यून के लिए, स्टेनोग्राफर या फिर जितने भी पोस्ट हैं उसके लिए उन्होंने फॉर्म भरा है या फिर जो भरने वाले हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी डिटेल होने वाला है, क्योंकि इसमें हम आपको प्रीवियस जो एग्ज़ाम्स हुए थे उसके काफ़ी आपको कट ऑफ दिखाने वाले हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आया हुआ था और कितना पे लोग इंटरव्यू में पास किए थे, वो सारी चीज़ें हमारे पास में है। आप यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप जैसे ही आप सारी चीज़ें आप देखोगे तो ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से वो सारी चीज़ें हमें करनी है, ठीक है। इससे एक आइडिया ये मिलता है कि लोग किस तरीके से वो अपना काम करें और आने वाले टाइम में वो किस तरीके से प्लानिंग करे। यहाँ पे हमारे पास में देख के चलिए, यहाँ पे इंटरव्यू से रिलेटेड और जितने भी क्वेश्चंस आए थे वो हमारे पास में सैंपल में आप देख सकते हो। <clears throat> थोड़ा सा तबीयत ख़राब है, मैनेज कर लीजिएगा, और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप लोग हमें मदद कर सकते हो। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करेंगे और इसको शेयर करिएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए कि सबसे पहले हम आपको दिखा देना चाहते हैं कि कट ऑफ को लेकर के कि <clears throat> सबसे पहले जो लोग कट ऑफ के ऊपर देखना चाहते हैं कि किस तरीके से कितना कट ऑफ आया था, तो यहाँ पे देख के चलिए कि ये आपको जो यहाँ पे फाइनल जो रिटन टेस्ट के बारे में कहा जा रहा है, यहाँ पे देख के चलिए कि रिटन टेस्ट में ये एग्ज़ाम हुआ था पंद्रह दस दो हज़ार सत्रह को, और जितने भी लोग यहाँ पे एग्जामिनेशंस दिए थे उनका एम्प्लॉयमेंट नोटिस था एक दो हज़ार सोलह। उसके हिसाब से द पोस्ट ऑफ क्लर्क, यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे क्लर्क पोस्ट की बात कही जा रही है। तो जितने भी लोग क्लर्क पोस्ट के लिए यहाँ पे एप्लीकेबल थे उनके लिए कटअप जारी किया गया है। देखिए, प्रीवियस सारी चीज़ें देखने का मतलब ये होता है कि आपके अंदर में एक सही स्ट्रेटेजी मेंटेन करें आप और आने वाले टाइम में उसके लगभग जैसा आप लोग काम करें ताकि आने वाले टाइम में आपको भी सफलता मिले, ठीक है। तो यहाँ पे देख के चलिए कि सबसे पहले छः कैटेगरी में इसको बांटा गया है और छः कैटेगरी के हिसाब से इसको सारी चीज़ें मैनेज की गई है। यहाँ पे अनरिजर्व के लिए यहाँ पे देख सकते हो आप लोग कि अनरिजर्व जो होते हैं, मतलब कि आप जनरल कैटेगरी से होते हैं, उनका कट ऑफ यहाँ पे 64.50 पे रखा गया था और जितने भी जनरल कैटेगरी में पीएच कैंडिडेट थे उनके लिए 59 रखा गया था, ठीक है। और बैकवर्ड क्लास के जितने भी स्टूडेंट थे शामिल हुए थे उनके लिए 61.50 रखा गया था और जितने भी पीएच कैंडिडेट आते थे उनके लिए 56 रखा गया है, ठीक है, 56 उनके लिए कट ऑफ था। एक्सट्रीमली ईबीसी क्लास जिसको बोलते हैं उनके लिए रखा गया था 59 और जितने भी हैंडीकैप्ड आते थे ईबीसी में उनके लिए 55 मार्क्स रखा गया था।
शेड्यूल कास्ट एससी के लिए यहाँ पे 54 मार्क्स रखा गया था कट ऑफ, और उनमें जो जो भी लोग आते हैं पीएच कैंडिडेट उनके लिए 45 मार्क्स रखा गया था। शेड्यूल ट्रिप के लिए रखा गया था यहाँ पे एसटी जिनको बोलते हैं उनके लिए मार्क्स रखा गया था 50.50, और जितने भी वो पीएच कैंडिडेट उसमें आते हैं 49.50 रखा गया है, ठीक है। और जितने भी फीमेल बैकवर्ड क्लास के हैं या ईबीसी क्लास के हैं या फिर शेड्यूल कास्ट के हैं या फिर एस सी एस टी जो भी हैं उनके लिए 57 कट ऑफ मार्क रखा गया था, और उसमें से जो भी फीमेल पीएच कैंडिडेट में आते थे उनके लिए 49 रखा गया था। तो ये एक कट ऑफ रखा गया था, ठीक है। <clears throat> अब इसमें आपको हम दिखाना ये चाहेंगे, थोड़ा सा इस पर गौर करिएगा, ये <clears throat> जो 26 सितंबर 2018 को ये पब्लिश किया गया था, ये सारी चीज़ें देख सकते हो यहाँ पे आप लोग। तो ये उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे सभी का जो मार्क्स है यहाँ पे यहाँ पे देख के चलिए कि यहाँ पे अवेलेबल करवाया गया है, ठीक है। ये the marks obtain by the candidate after evaluation of answer sheet and O M R sheet दोनों को मिलाने के बाद में जो post of clerk sub subordinate court of Bihar 2016 held on 15/10/2017 को एग्जाम हुआ था, जितने भी लोग कंडक्ट किए थे उनको लेकर के बात कही जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देख के चलिए कि यहाँ पे एक जो रिटन टेस्ट हुआ था उसका मार्क्स अचीव किया है। रैंक के अकॉर्डिंग वो सारी चीज़ें की गई है कि जितने भी लोग रैंक वन मतलब हाईएस्ट मार्क्स जिसका आया है उसको रैंक के अकॉर्डिंग वो सारी चीज़ें सेट की गई है। ओ एम आर और रिटन टेस्ट में ओ एम आर आपका जितना आया था उसको जोड़ा गया है, इंग्लिश का पेपर हुआ था उसको जोड़ा गया है और हिंदी का पेपर था उसको जोड़ा गया है। और उसके बाद में फाइनल मार्क्स निकालने के बाद में रैंक निकाला गया है। रैंक निकाला गया है कैसे, टोटल मार्क्स को जोड़ करके सबसे हाईएस्ट जो आ रहा था उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में रखा गया है। यहाँ पे rank one, rank two, rank three, rank four. देखिए जैसे जैसे मार्क्स घट रहा है रैंक भी नीचे की तरफ घट रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख के कुछ आइडिया लगा सकते हो कि किस तरह से नंबर्स आए थे और उसको आपको कुछ आइडिया मिलेगा ताकि आपको इससे कुछ आगे इस वैकेंसी में प्लान करने का आपको मतलब कि मदद मिलेगा उसे। ये ढेर सारे पेज हैं, 365 पेज है, अगर सबको दिखाना हम स्टार्ट कर देंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये देखिए एक नोटिस आया था <clears throat> जिसमें नोटिस निकाला गया था आ, civil court पटना के तरफ से। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसमें जितने भी इस नोटिस को पढ़ सकते हैं, following are question and its proposed answer in the respect of the sitting held on the सत्रह सात दो हज़ार सोलह को जो रिटन टेस्ट हुआ था और इक्कीस को जो हुआ था of the post of clerk in the civil court of Bihar, if any candidate has any grievance against the correct correctness of any answer she he may be file. मतलब ये एक ऑब्जेक्शन के लिए दिया गया है कि जैसे मान के चले कि एग्जामिनेशंस होते हैं, आपको कोई भी क्वेश्चंस होते हैं या फिर कुछ भी इसमें करेक्शन चाहिए, ऑब्जेक्शन है आपका, तो आप इसके थ्रू आप ये दे सकते हो। ये बाईस नौ दो हज़ार सोलह को ये सारी चीज़ें पब्लिश की गई थी, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, ये आपको मॉडल पेपर दिया गया है, इसके अकॉर्डिंग आप लोग जो एग्जामिनेशंस में आए थे वो एग्जैक्ट यही था। और ये देख लीजिए सत्रह सात दो हज़ार सोलह का ये मॉडल पेपर है और इसमें जितने भी लोग आप लोग शायद एग्जामिनेशन दिए होंगे या फिर देने वाले हैं, तो प्रीवियस ईयर वाले जो लोग वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करिएगा, और इस बार जो एग्ज़ाम देने वाले हैं वो थोड़ा सा इस मॉडल पेपर को ध्यान से देखिएगा <clears throat> क्योंकि सारी चीज़ इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं, आपके लिए डाउट्स कुछ भी होगा। इसको देखिए कितने सेक्शन में बांटा गया है, general studies section one, mathematics two, general English three, general Hindi four and इसमें रखा गया है ये सारी चीज़ें हिंदी और इंग्लिश दोनों का, ठीक है। तो चार पार्ट में इसको बांट दिया गया है। सौ प्रश्न होंगे टोटल, सौ नंबर का होगा और इसमें पच्चीस पच्चीस नंबर का यहाँ पे साफ दर्शाया गया है। या फिर आप अगर आ, हिंदी में देते हो तो सेम चीज़ें वही होती है, मतलब कि आप जो क्वेश्चन पेपर है हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, नो नेगेटिव मार्किंग, तो आप लोग कन्फ्यूजन में न मतलब नहीं रहना है कि नेगेटिव मार्किंग होगा। इसमें आपको जो भी उम्मीदवार अगर देने जाएंगे एग्जामिनेशंस तो एग्जैक्ट आपको कुछ इसी तरह से मॉडल पेपर देखने को मिलेगा। अगर ऑफलाइन हुआ तो, तो ऑफलाइन में यहाँ पे कैंडिडेट का आप नाम भरेंगे तो कैंडिडेट्स यहाँ पे नेम आप लोग डाल सकते हो और यहाँ पे उनका साइन चलेगा। आप कुछ भी जैसे साइन करते हो तो देन साइन कर लीजिएगा और उसके बाद में पूरा आप साइन करने के बाद में नीचे आइएगा, रोल नंबर फिल कर लीजिएगा इन सभी कॉलम्स में अच्छे तरीके से, क्योंकि इसमें अगर मिस करेंगे तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि आप लोग सारे क्वेश्चंस डील कर लिए हों, लेकिन आने वाले टाइम में अगर आपको को रोल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर गलती अगर भर देते हो तो फिर आप पेंडिंग में पड़ जाइएगा, ठीक है। नेम ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर वहाँ पे जो दिया रहेगा आपके एडमिट कार्ड पे वो वहाँ पे फिल कर देना है अच्छे तरीके से, इसमें घबराना नहीं है, थोड़ा सा टाइम लेके इसको फिल करना है, ठीक है। अब ये <clears throat> कैसे भरना है वो सारा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, उसको देख सकते हो। नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे अब देखिए क्वेश्चन का सिलसिला स्टार्ट होता है। सबसे पहले जो है वो जनरल स्टडी के हिसाब से दिया गया है, ठीक है। तो जनरल स्टडी में आप लोग कर सकते हो, ये देखिए जनरल स्टडी में आपको यहाँ पे दिया गया है कि जनरल स्टडी में पहला क्वेश्चन आपके सामने जो होता है, make in India campaign was launched on, यहाँ पे देख के चलिए कि इस तरह का क्वेश्चन आपको आएगा, मतलब जीके से रिलेटेड, आप जनरल स्टडी से रिलेटेड तो आना ही आना है। दूसरा क्वेश्चन आता है, कमेंट करिएगा इसका अगर किसी का भी आंसर अगर मालूम होगा, which animals is declare as अघन्य in ऋग्वेदा, ठीक है। इस तरीके से कुछ आर्टिकल से, कॉन्स्टिट्यूशन से, संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन है। Which article of the constitution define the duties of the chief minister, यहाँ पे इस तरह का भी क्वेश्चन आपको कॉन्स्टिट्यूशन से भी मिलेगा। उसके बाद में as of January 15 2015 the status of repo rate modified by RBI was, कुछ बैंकिंग से भी कुछ थोड़ा बहुत आ जाएगा आरबीआई से रिलेटेड। मतलब ये सारी चीज़ें जनरल स्टडीज़ के ऊपर है, यहाँ पे उन्होंने साफ लिख दिया है। तो जनरल स्टडी भी आप लोग आप लोग अच्छे तरीके से ध्यान दे करके पढ़िएगा, ठीक है, कि जनरल स्टडीज़ से क्वेश्चन आपको 25 आने वाले हैं। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा। Which of the following planet does not have satellite, यहाँ पे देख के चलिए क्वेश्चन नंबर 10। अगर इस मॉडल पेपर का आपको अगर चाहिए, मतलब कि एक एक चीज़ों का हम अगर डिस्कशन करवा दें तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, हम एक अच्छा सेशन लाएंगे और इन सभी का आंसर के साथ में, आंसर शीट के साथ में हम इसका डिस्कशन करवा सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> ये देख लीजिए, which country is called the sugar bowl, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पूरे दुनिया में किसको शुगर बॉल के नाम से जाना जाता है। इसमें से चारों ऑप्शंस में से आपको यहाँ पे टिक लगाने हैं। तो यहाँ पे देख के चलिए सारी चीज़ें हैं। ये ऑथराइज है, किसी को अगर फेक लग रहा होगा तो ऐसा नहीं सोचना है। ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज पटना के तरफ से ये आपको यहाँ पे वेरीफाई किया गया है बाईस नौ दो हज़ार, यहाँ पे देख के चलिए। तो ये सारी चीज़ें ऑथेंटिक है और इसी तरह के कुछ मॉडल्स क्वेश्चन पेपर आने वाले हैं, ठीक है। एक और चीज़ हम दिखाते हैं यहाँ पे, इंटरव्यू जो हुआ था, चलिए आपको मैंने किस तरह का क्वेश्चन होगा और क्वेश्चन से रिलेटेड हम एक चीज़ और दिखा देना चाहते हैं। जनरल स्टडी से आप लोगों ने देख लिया, थोड़ा सा और हम दिखा देते हैं ताकि आपके अंदर में मैथमेटिक्स से रिलेटेड कुछ दिखा देते हैं। ये देख के चलिए, कुछ इस तरह से तरह से मैथमेटिक्स का भी क्वेश्चन आपको सामने आएगा। ये देख के चलिए twenty six, twenty seven, twenty eight, तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपको आने वाले हैं, ठीक है। तो ये देख के चलिए, तो मैथमेटिक्स का आप लोगों ने देखा, उसके बाद में थोड़ा सा और दिखा देते हैं। तो इस तरह के मॉडल क्वेश्चन आपको देखने के बाद क्या होगा कि आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें रिवाइज्ड होगा और आप आने वाले टाइम में कुछ इससे मदद लेकर के और आगे काम कर सकते हो। इस मॉडल क्वेश्चन को देखने के लिए हमारे टेलीग्राम में ऐड हो जाएगा, वहाँ से इसको देख सकते हो। इंग्लिश का पेपर देख के चलिए कि यहाँ पे लिखा गया है, इंग्लिश से भी कुछ आने वाला है, पर्यायवाची शब्द आता है, करेक्ट मीनिंग मिस स्पेल जो होता है वो सारी चीज़ें होगी, है ना। Fifty one that his letter for short time, यहाँ पे देख के चलिए कि यहाँ पे ये है fifty one, a person who believes in the total abolition of war, यहाँ पे इस तरह से क्वेश्चन आएगा, रेडी टू बिलीव एनीथिंग। तो इस तरह का आपको यहाँ पे देखिए डायरेक्शंस भी दिया हुआ है। In the following questions out of the four alternative choose one Which can be substituted for the given word या सेंटेंस, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को डायरेक्शन पे दिया हुआ रहेगा, डायरेक्शन को पढ़ करके आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हैव पैशंस, सारी चीज़ें बेहतर होगी। आई होप आप लोग भी एग्ज़ाम्स को काफ़ी स्मूथली क्लियर कर सकते हो। सामान्य हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में भी अच्छा खासा क्वेश्चन आपको आने वाला है, हिंदी को भी रट लीजिएगा। और इस तरह से क्वेश्चन आएंगे, निम्नलिखित निम्नलिखित में से प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल असंगत शब्द चिन्हित कीजिए, <clears throat> ठीक है। और यहाँ पे देख के चलिए, निम्नलिखित शब्दों के उपयुक्त पर्यायवाची शब्द छांटिए, तो पर्यायवाची शब्द से भी आने वाला है कुछ। यहाँ पे समास उपयुक्त छांटिए, यहाँ पे <clears throat> देख सकते हो समास से भी रिलेटेड है। <clears throat> और यहाँ पे ये देख लीजिए मुहावरों से रिलेटेड है यहाँ पे। तो ये हिंदी के क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चंस को बारी बारी से अगर डील करेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल में ऐड हो जाइए और वहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा। अब ये देखिए फाइनल मेरिट लिस्ट जो होता है, यहाँ पे फाइनल कहने का मतलब होता है कि देखिए इसमें क्या था कि सबसे पहले आपको रिटेन होगा, ठीक है। रिटेन होने के बाद में आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। इंटरव्यू और रिटेन को मिलाने के बाद में आपका जो लिस्ट जो <clears throat> तैयार होगा वो फाइनल फाइनल मेरिट लिस्ट की तरफ आएगा। तो ये भी देख लीजिए कि यहाँ पे नोटिफिकेशन में साफ साफ कहा गया है कि जितने भी लोग आ, मतलब कि इनका जो एग्ज़ाम हुआ था पाँच नौ दो हज़ार अठारह और उनका जो भी मार्क्स ऑब्टेन हुआ था and candidates in the final written test held on पंद्रह दस दो हज़ार सत्रह as well as interview held on, interview का भी यहाँ पे ऐड किया गया है सोलह एक दो हज़ार अठारह, ठीक है। और यहाँ पे देख के चलिए कि आ, तीन को है तीन दो अठारह, पच्चीस दो अठारह, एक पाँच अठारह, आठ पाँच अठारह, सोलह नौ अठारह, इन सभी डेट को क्या हुआ था, इंटरव्यू हुआ था। तो इंटरव्यू के बेस पे अब फाइनल मेरिट लिस्ट बनने वाला है, ठीक है, जो कि 26 सितंबर 2018 को पब्लिश किया गया था विभाग के वेबसाइट के ऊपर। <clears throat> अब यहाँ पे देख के चलिए क्लर्क की पोस्ट की हम बात कर रहे हैं तो क्लर्क के पोस्ट में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये देखिए the post of clerk. Written test में आपको कितना मार्क्स आया था वो मैंने बता दिया पहले ही, रिटन टेस्ट पब्लिश हो गया था। उसके बाद में इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू में जितना मार्क्स आपका आएगा, ठीक है, उसके हिसाब से इसको जोड़ा जाएगा। टोटल जोड़ने के बाद में अब यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक फाइनल यहाँ पे लिस्ट दे दिया जाएगा और आप यहाँ पे फाइनलाइज हैं, ठीक है, मतलब आपका जॉब पक्का है। अब आने वाले टाइम में इन लोग कहीं ना कहीं ज्वाइन कर लिए होंगे, ठीक है। तो लगभग पूरे कैंडिडेट की हम बात करें तो ढेर सारा पेज है, लगभग देख लेते हैं कि कितना पेज कितने लोगों का ज्वाइनिंग हुआ था। <clears throat> यहाँ पे देख सकते हो, हम एक बार दिखा देते हैं। आ, लास्ट में अगर हम जाते हैं तो कितना पेज है, छः हज़ार छः हज़ार आठ सौ इकतालीस टोटल जितने भी सिलेक्टेड हैं आपके पास में कैंडिडेट, उनका सिलेक्शन हुआ छः हज़ार आठ सौ इकतालीस कैंडिडेट सिलेक्टेड हुए थे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग भी एक प्लान कर सकते हो इसके बेस के ऊपर और स्ट्रेटेजी मेंटेन करके आप आने वाले टाइम में बेहतर कर सकते हो, ठीक है। एक ये छोटा सा एक डिटेल रिव्यू था कि किस तरीके से क्वेश्चंस आता है, कौन-कौन से आपको मार्क्स जोड़े जाएंगे, तो ये इससे आपको एक आइडिया मिलेगा। आने वाले टाइम में आप लोग कमेंट करिएगा, इस वीडियो को अच्छा प्यार दिखाइएगा, तो डेफिनेटली एक एक सब्जेक्ट के ऊपर हम डिटेल करेंगे जो प्रीवियस जितने भी क्वेश्चन थे उसके ऊपर, ठीक है। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको पसंद आया होगा। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर दीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और एक कमेंट करके जाइएगा। मिलते हैं इसी दमदार और नेक्स्ट वीडियो के साथ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए thank you so much and good bye.